योगिनी एकादशी, जय श्री राधा कृष्णा। योगिनी एकादशी एक जुलाई या दो जुलाई, कब है योगिनी एकादशी? आज इस वीडियो में ये सभी जानकारियाँ प्राप्त करेंगे। आषाढ़ मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी को योगिनी एकादशी कहा जाता है। योगिनी एकादशी के बाद devshayani ekadashi मनाई जाती है। आषाढ़ मास में आने वाली इन दोनों एकादशियों का बड़ा महत्व है। इस दिन श्री हरि विष्णु जी की पूजा आराधना करने से जातक की सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। इस साल दो जुलाई को योगिनी एकादशी मनाई जाएगी। इस साल योगिनी एकादशी पर सर्वार्थ सिद्धि योग, त्रिपुष्कर योग समेत कई शुभ संयोग का निर्माण हो रहा है, जिससे इस दौरान धर्म, कर्म और दान पुण्य के कार्यों का कई गुना ज़्यादा शुभ फलों की प्राप्ति होगी। कहा जाता है कि योगिनी एकादशी का व्रत रखने और विष्णु की पूजा करने से घर में सुख, समृद्धि और खुशहाली आती है। आइए जानते हैं योगिनी एकादशी की सही तिथि, शुभ मुहूर्त और पूजा विधि महत्व। Yogini Ekadashi kab hai? आषाढ़ मास के कृष्ण पक्ष की पहली एकादशी तिथि की शुरुआत एक जुलाई 2024 को सुबह दस बजकर छब्बीस मिनट पर होगी और अगले दिन यानी दो जुलाई 2024 को आठ बजकर चौंतीस मिनट पर समाप्त होगी। इसलिए उदया तिथि के अनुसार दो जुलाई 2024 को योगिनी एकादशी का व्रत रखा जाएगा। योगिनी एकादशी पर बन रहे हैं दुर्लभ संयोग। इस साल योगिनी एकादशी पर दो अद्भुत संयोग का निर्माण हो रहा है। सर्वार्थ सिद्धि योग दो जुलाई 2024 सुबह पाँच बजकर सत्ताईस ए एम से तीन जुलाई चार बजकर चालीस ए एम तक। त्रिपुष्कर योग दो जुलाई 2024 सुबह आठ बजकर बयालीस मिनट से तीन जुलाई चार बजकर चालीस ए एम तक। योगिनी एकादशी पर पारण का शुभ मुहूर्त। एकादशी व्रत में द्वादशी तिथि में पारण किया जाता है। इस दिन तीन जुलाई को सुबह पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट से सुबह सात बजकर दस मिनट तक पारण किया जा सकता है।
योगिनी एकादशी की पूजा विधि। योगिनी एकादशी के दिन सुबह जल्दी उठें, स्नान आदि के बाद स्वच्छ कपड़े धारण करें। एक छोटी सी चौकी पर पीले वस्त्र बिछाएं। विष्णु जी के समक्ष धूप दीप प्रज्वलित करें। विष्णु जी को पीले फूलों की माला अर्पित करें। पूजा के दौरान विष्णु जी को तुलसी दल, फल, मिठाई चढ़ाएं। योगिनी एकादशी की कथा सुने। अंत में विष्णु जी की व एकादशी की सभी की आरती करें। योगिनी एकादशी का महत्व। ऐसा माना जाता है कि योगिनी एकादशी का व्रत रखने वाले को सभी पापों से मुक्ति मिल जाती है। योगिनी एकादशी पर पौराणिक कथाओं के अनुसार योगिनी एकादशी के व्रत से कई यज्ञों और अट्ठासी हजार ब्राह्मणों को भोजन कराने के बराबर पुण्य प्राप्त होता है। इस दिन भगवान विष्णु की पूजा आराधना की जाती है। माना जाता है कि इस एकादशी का व्रत करने से समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं। इस व्रत को करने से किसी के दिए हुए श्राप का निवारण भी हो जाता है। इसलिए खूब प्रेम से, भाव से योगिनी एकादशी का व्रत कीजिए और इसकी कथा को भी अवश्य सुनिए। मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये दी गई जानकारी आपके लिए उपयोगी होगी और ऐसी अनेक जानकारियाँ प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। जय श्री राधा कृष्णा।